नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं नौलीज बज़ और आज के वीडियो में डिसकस करेंगे रेल्वे के मुस्ट इंपोर्टन टॉपिक है कंडिशनल नंबर लेटर को और ये टॉपिक दोस्तों बहुत ही जादा इंपोर्टन है रेल्वे के सभी एक्जाम के लिए क्यों के को सनाते हैं पहला टाइप के को स्वाठे करते इस चैसे आपको समझ में आने लगेंगे ऍवेजन वइन कर दके निम अक्से निम्न अंके शंहिं किया में ऐसे कितने पांच है जिनके ठीक पहले 6 तथा ठीक बाद साथ है तो यह सिरीज आपको दिख रहा होगा और इसी के अनुसार आपको क्या करता है सही अंसर बताना है ठीक है तो यहाँ देखेगा मैं यहाँ देखता हूँ इस को पूरा समय जून करता हूँ ताकि आप लोगो और भी जादा अच्य यह कुछतन देख सके है पूछा गया है कि ऐसे कितने पांच है, जिनके ठीक पहले 6 और ठीक बाद साथ होंगे। यहाँ पर हम लिख लेते है कि क्या कंडिशन दिया गया है यहाँ पहले पहले मना सथ है। चली आगे दीखेगा ठीन नहीं हो लेकिन ठीक बाद चार हो अबब यहाँ देखें ठीक पहले आपके क्या होने चाहिए 3 नहीं होने चाहिए कितने 2 है और ठीक बाद क्या होना चाहिए 4 होना चाहिए तो ये condition आपको बनाना है 3 नहीं होना चाहिए और ठीक बाद क्या होना चाहिए 3 के लावा कोई भी आंकर चलेगा तो दिखेगा 3 के बाद लिखा गया 424 क्या लिखा गया 424 तो 24 अम लोगों को चाहिए था 4 से कोई फर्क नहीं पड़ता है तो इसके बाद आप खुजिएगा तो 424 एक जगा और देखने को मिलेगा तो इस कोईशन का सही अंसर क्या हो जागा दो ही बार हो जाएगा तो यहां देखें ऑप्सन नमबर डी हो जाएगा ऑप्सन नमबर डी आपका सही अंसर हो जाएगा दो बार ऐसा होता है कि 24 आपको देखने को मिलेगा बट उसके पहले 3 देखने को नहीं मिलेगा ठीक है अग यही कंडिशन इसमें लगाया गया था चलिए आगे देखते हैं अगले को तर्पों यहां पूछा गया है कि लिम्ने क्रम में ऐसे कितने तीन है जिनके ठीक पहले ना तो छे और जिनके ठीक बात ना तो नौ है ठीक है तुछ चीज को मैं हटा जेता हूं और पूछा गया ऐस कितने तीन है जिनके ठीक पहले ना तो छे खे भी नहीं होना चाहिए ठीक है जो पिने होना चाहिए और क्या होना चाहिए 9 भी नहीं होना चाहिए मतलब 3 6 और 9 से घिरा नहीं होना चाहिए कित्रा condition है यह आपको दिखना है wł stri Rand चलेगा उसके बाद अगर हम लोग देखें यहाँ पे ढूंट है यहाँ न continuation地 मिलेगा क्या मिलेगा 937 भी मिल जाएगा ठीक है 937 दूसरा नंबर मिल जाएगा तो यहां पर ऐसा कितना कंडिशन हो जाएगा दो कंडिशन हो जाएगा जहां पर यह कंडिशन फुल्फिल करता है तो आपका सही इसे हो जाएगा आपका सही है आप्सजा करते हैं और चाहे कुरसन को लिखते हैं तो निंवन अंक्य में उन सभी शाथ को ग्याद करें जिनके ठीक पहले पांच नहीं है लेकिन ठीक भात दो या तीन है अब दिखेका ठीक पहले कितने नहीं है पांच नहीं है बटे दो या तीन में से कोई एक हो सकता है दो और तीन में से कोई एक हो सकता है मतलब 72 या 73 बन सकता है ठीक है दो या 3 में से कोई एक हो ऐसे कितने साथ है सिंगला में मौझूद है यह आपको बताना है सिंगला आपके सामने लिखा गया है, मैं आपको सिधा solution बताऊंगा, और ये type 2 है, question number 4, type 2, ठीक है, ये कितना number है, question number 4 है, type 2 है, ध्यान से देखेगा, तो यहाँ pair जो भी बनता है, उसको आप लिखेगा, पहला pair बनेगा 172, पहले पास नहीं है, बट दो है, 172 बन जाएगा, दूसरा pair बनेगा 373, देखेगा 373 बनेगा, उसके बाद तिसरा pair बनेगा 273, क्या बनेगा, 273, ठीक है, 73 बन गया, 73 बन गया, 5 नहीं है, 5 नहीं है, ठीक है, तो वो भी condition fulfill किया, तो यहाँ पे कितने condition बन रहे हैं, यहाँ पे केबल 3 condition बनेगा, मतलब आपका सही answer क्या हो ज दीखेगा, थीक है, तो question number 5 मैं यहां लिखता हूँ, तो ध्यान सूदी दिखेगा, question number 5 है, और question number 5 को देखेगा, ठीक है, कोसर नमबर 5 में क्या लिखा गया देखिएगा निमने अंक के सरेनी में ऐसे कितने आठ है जो अपने ठीक पहले ठीक बाद वाले अंके से तथा ठीक पहले वाले अंक से पुर्णा भाजित हो जाते है ठीक है डिवीजिबल होना चाहिए मतलब आठ ठीक पहले भी चाहिए तो हम पियर खोजते हैं यहां पर एक पियर बनेगा 284 ठीक है उसके बगल में आप देखिएगा तो 284 बनेगा 282 ठीक है उसके बाद दीखेगा फिर से 284 आपको दिख जाएगा 284 अब 8 जो है 2 और 4 दोनों से डिवाइड होता 8 दो और दोनों से डिवाइड होता 8 तो ऐसे कितने पियर बन गहें तो ऐसे चार बन जाएंगे और यह आपका सही एंसर हो जाएंगे चार पियर तो देखी एभी कोशा दोस्तों काफी जादा असाल है चली आगे अगले कोशन में क्या है ध्यान से दिखेगा इस कुश्चन को हम क्या करते हैं उटा देखे हुँ चलिए आगे दिखेगा आगे क्या पूछा गया कुछन नमबर छे में निम्ना अंगे सिरेनी में ऐसी कितने आठ है जिनके ठीक पहले कोई संक्या सम तरह ठीक बाद कोई संक्या विसम है टाइप थ्री से उस्से टाइप के कुछन है बट कुछन का टाइप चेंज हो रहा है अब यहां देखेगा आठ ले लिजे ठीक पहले क्या बोला गया है कोई सम संक्या मतलब इवें नमबर और ठीक बाद क्या होना चाहिए और नमबर बोला चाहिए तो इस चीज़ आप लोगो समझभा आ गया अब इसका सॉलूशन में लिखता हूं कि कौन कौन से पियर ऐसे बनने वाले है तो 285 पहला नमबर बनेगा 288 दूसरा नमबर बनेगा 483 ठीक है तीसरा नमबर बनेगा यहां पे 483 अंति में 3 संक्या 483 इवें नमबर और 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 बीच में तो ऐसे कितने संक्या बन गया है ऐसे आपके 3 संक्या बन गया मतलब बाद को देखते हैं कि HA any सब्सक्राइब बाद को लिखते हैं तो इसके पहले कि लिए पहलेContag नमबर ठीक है बट क्या नहीं होना चाहिए बट क्या नहीं होना चाहिए पांच नहीं होना चाहिए इवें नमबर हो सकता है बट पांच नहीं हो सकता है इन में से देखिए पेर कौन-कौन सा बनेगा आपको खुजना होगा तो यहां पर पेर अगर हम खुजेंगे तो पहला पेर बनेगा 476 अब लोग दीखिएगा 476 पहला पेर बन जाएगा 477 दूसरा पेर बनेगा 677 पांच यंतिंग में नहीं भाट इवन नंबर है पहले उसके बाद तीसरा पेर बनेगा 889 और चौथा पेर बन जाएगा 277 चलिए तो ये बन गया तो इसमें कितने प्यार बन गए, 4 प्यार बन गए, और ये Foundation number कितना है, ये direction number 7 है, येẹ, e 거죠 No. 7 है, यहाँ मैंने change नहीं किया था, ये cook cell number 7 है, तो इस question का صही answer की वह जगा साथ में यहाँ पर सही और आठ देखेंगे नीचे दी गई संख्या सिरेनी वे ऐसे कितने विशंब संक्या है जिनको या तीं याँ पांस से पुरह तरह विभाजित किया जा सकता है difficulty उनके ठीक पहले विसम संख्या तथा ठीक बाद को इसम संख्या है तो दिखेगा यह एक्स हो गया जो तीन और पांस से भागा लग जाएगा दिख रहा होगा तीन और पांस से भागा लग जाएगा ठीक है और इनके ठीक पहले क्या होना चाहिए ठीक बाद विसम संख्या मत नंबर को खुजए यहां पर तो पेयर हम लोग बनाना स्टार्ट करेंगे तो पहला पेयर बनेगा तीन 25 एसे और अठारा एक इसके बाद यहां पर आगे देखेंगे 21,Grand दों मिल गया। तो कॉसन का सही answer हो जाएगा, दों मतलिभ ऑप्सेंट नम्बर रुजाएगा, इस कॉसन का सही answer क्या हो जागा, आप्सेंट नम्मर लुजाएगा, तो कितना असला पोसन नहीं से हम कॉसन को बना रहे जाएगा, हाग्ले टायप को देखते हैं टाइप चार, Κोसurn 9 को देखे यह नीचे दी गई संक्याओं के ओ मैं लिखा जाए और उसके बाद उसे आरोही क्रम बें सजाया जाए तो चौत्unya संक्या पर आने वाली संक्या के बिच का कहा और कि क्या होगा चौत्य अस्तान के आने वाली संक्या का बीच का न आव से पूँछा गया है, विपरिट करम का मतलब पहले मैं आपको बता देते हूं, जैसे 645 लिखा गया है, तो आपको क्या करना है, इस 5 को पहले ला देना है, 4 को बीच में रखना है, छे को इसको आप जाएगा ति यहाते हैं विपरिट करम, अब हम क्या करते हैं? इसको बनाते है इसको संपोठीक है अब यहां दिखेगा पहला संख्या क्या मन जाएगा? जब इसको विपरित करम में आप लिखेंगे तो पहला अंग बन जायगा पांसो च्टे आलिस तो हमने लिख लिया पान सो च्यालिस है इसे संख्यां को क्या करना है? कि सजाना हारोही क्रम men अब हारोही क्रम का मतलब क्या होता जो छोटा संख्या होगा उसको पहले लिखेंगे जो लाजर संख्या होगा उसको बाद में लिखेंगे तो छोटे संख्या से स्टार्ट कीजे तो 078 हो जाएगा उसके बाद क्या हो जागा 156 हो जाएगा उसके बाद अगर हम लोग देखेंगे तो उसके बाद आ जाएगा 181 आ जाएगा उसके बाद अगर देखेंगे 181 के बाद तो 546 आ जाएगा 546 के बाद आप देखेंगे तो चौथा संख्या तो आरोही करम में सजाए जाए तो चौथा संख्या चौथा संख्या कौन सा होगा काउंट कीजिए तो चौथा संख्या कहा से माली जह अंतिम से बोला गया तो one two three four ठीक है जागा टो बीच का उंग कर 17 चार है तो अप्षोल में दीया गया तो अप्षोल दिया गया यही चीज आपको निकालना था यहां पर इस कंडिशन को समझना था और इस पर इस गौश्टन को बराना था देख सकते हैं ऑच्छा को में एक देखने को मिल सकते हैं संख्याओ को कि अंकों को जोर कर उससे घटते घटते क्रम में सजाया जाय तो निमने मैं से कौन सी संख्याओ कि फिर बीच में आएगी आप पूछा लुक्त नंबर 10 में यह निमने टिरीमिंस प्रねए स्जाएंगेस और नहीं इसल्य वार Brazil लिए मैं उसकेपड़ कीजी है तो द्रलां हो जाएगा उसके बाधर ऐड़ कीजेगा तो अथहारह लिखेघा थिक्षिछ मारन सौसे पाना कि बिस बाद 19 6 6 जोर दिना है मतलब 8-5-3 पहला जो संख्यां उसके अंगों को जोर दीजिएगा तो 8-5-13-16 ऑठिका तो उसला से इसा मैंने लिखे यहां पर कोई आप लोग नहीं होगा तो हमने किया अंगों को जोर दिया यहां पर स्क्राइब है कि अब देखना एक इनको घंड करम मतलब जो लाइजर ताइब भीस पहले आएगा उन्हेज़ जाएगा ड्टाएगा साथ उसके बात जाएगा इसके बात जाएगा सोला उसके तो आपका एंसर यही हो जागा अब दोस्तों अगले को देखें अगले को पूछा गया कि यदि निमन संख्याओं में से प्रतिक के बीच में बीच के अंक्य को ऑस्ता जाता है तो बीच के संख्या का तब पहला अंक्य क्या हो स्परा नगें का संख्या नगना में देखना स्पर ते को बनाते मों ध्यान से इस पर condition apply करना है तो बीच के संख्या में से 2 आपको घटा लेना तो कितरा आएगा सब्सक्राइब, इसे तरह आप देखेंगे पहला करडिशन यह अप्लाइग दर है इसी तरह यहां कितना आ जाएगा 446 आ जायगा और उसके बाद आगे देखेंगे 248 के बाद 756 चापना जाएगा ठीक है तो ये हमने के स्रीज को लिख लिया अब यहाँ पर क्या करना अगला क्टिसन क्या है अब ये 62 अंकों को पलट देना है मतलब इसको और इसको रिप्लेस कर देना है तो ये कितना आजैगा 5 5 5 5 5 5 5 दूसरा कंडिशन यह पहला कंडिशन हो गया यह दूसरा कंडिशन पर अभी संख्या को बना रहे है तो यह आप लोगे समझे में आ रहा होगा अब last sankhya क्या बन जाएगा? 844 के बाद है 657 मन जाएगा क्या बन जाएगा? 657 तो हमने दूसरा condition भी apply कर दिया अब तिसरा condition क्या बो लगया है? अब इन संख्याओं को अरोही करम में arrange करेंगे तो अरोही करम में जब arrange कीजेगा तो इसके बाद यहां क्या हो जाएगा, तो इसके बाद यहां पर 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 क्या हो जाएगा, तो इसके ब मिरेख एज़ qualcosa को समझाता हूँ पहले आपको क्या करना थे बीच वाले संख्यां में सदोग अधाना था हुआ उसके बाद क्या करना थे पहला और आखरी का और सी क्रम्लक अंदर बिसके तो प्रकार्ण दाय से साथवा होगा तो इस कोशन में कुछ नहीं करना है पहले इस question को मैं हटा दता हूँ 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ऐसे यह हमने numbering कर लिया, इससे क्या होगा कि पहले को आपको किस से replace करना है, 6 से दूसरे को आपको किस से replace करना है, 4 से इस तरह आगे continue होके चलेगा, 5 वे को 10 वे से replace करना है, इसका मतलब यह 6 से क्या हो जागा, यह पहले आ जाएगा, मतलब यहां लिखें और 8, 9, 0, 3, 2, यह बाद में आ जाएगा, तो यह संख्या बन जाएगा, जो संख्या आमने को बनाना था, अब पूछा गया कि कौन सा संख्या दाय से सात्वा होगा, तो दाया मतलब राइट, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, मतलब साथ, अब साथ, आप साथ, आप साथ, आप साथ, आप संख्या दिया होगा है, सातवानु अप साथ, 925, 413, शंख्या के दूसरे, सात्वे और नौवे, अंक में से, किन्ही, दो का व्योग करने पर, कम से कम, एक ऐसी, दो अंकिये संख्या बनायाना संभाव हो, तो संभाव हो तो उसमें एक ओंक का, पूर्ण बरत हो, मतलब है, ठीक है यदि दो संख्या बनाई जा सकती है तो उत्तर 11 होगा यदि कोई संख्या नहीं बनाई जा सकती है तो उत्तर 0 होगा तो हम लोग देखते हैं जब question को मैं बताऊंगा तब आप लोगों समझ में जादा अच्छे तरीके से आएगा तो पहले हम इस संख्या को लिखते हैं तो पहले इस संख्या को लिखेंगे तो साथ छे आठ नौ उसके बाद क्या लिख्या गया? कि तो 5 आपर 6, patch water, 2, 5 दो 5 और 413 लिखा गया एक फित क्या को घृुक्त को दिकत नहीं है अब इसमें क्या बूला गया कि इसमें बुला गया नृसरे साथमे नी और यह नृवव्या हो गया ृतिरा चऊथा पांक्पांचमा gilt परफेक्ट स्क्यार मारत शान जाए गहां। लिखा गया ठीक है अगडirana अगला कुछन है अब ध्यान से दिखेगा को सब्सक्राइब यहां पर कंडिशनल क्या हो जागा लेटर अभी तक हम कोसन जो दीख रहे थे कंडिशनल नमबर पर था और यहां से टाइप 6 हो जाएगा ठीक है यह दिखेगा निम्न अक्षर सिंखला में ऐसे कितने एंग है जि चाहिए और ठीक बाद एक से होना चाहिए लेकिन उससे एक्स के ठीक बाद टी ना होना चाहिए मतलब एक्स के बाद क्या नहीं होना चाहिए यह टी नहीं होना चाहिए यह टी नहीं होना चाहिए तो इस तरह सामने लिग लिए अब दिखेगा ऐसा कितना कंडिशन बनेग तो N के बाद X है, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, N, X, N, यह पहला बन जाएगा, ठीक है, N के बाद फिर X खोजना है, तो N, X, C, N, X, C, यह दूसरा बन जाएगा, N, X, C, फिर N, X, Q, N, X, Q, यह तीसरा बन जाएगा, फिर N, X, T, यह नहीं लिए ना हम लोगो, N, X, M, N, X, M, कितने बन गए, चार बन गए, तो 4 option में दिया गया, तो option number B में दिया गया, ठीक है, तो option number B आपका सही answer हो जाएगा, ठीक है, तो इस तरह से आप बना सकते हैं, जैसे हम संख्या वाले question को बना रहे हैं, वैसे हम लेटर वाले question को बनाएगे, अगला question आपके सामने है, कि निम्द सिंक्रला में से ऐसे कितने Y है, जिनके तुरंद बाद P, लेकिन P के तुरंद बाद K नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो ऐसा आपको कुझना है, कि ऐसा कित पहला प्यर बन जाएगा, कि नहीं होना चाहिए, तो Y P, Y P Y, एक प्यर बनेगा Y P, Y, पॉक्त, तो एक और प्यर बनेगा, बस्तीन प्यर बन पायेगा, यहाप मतलब option number B, आपका सही answer होगा। को ठीक है तो इस तरह से आपने मतलब करते इस से अल्फाबेट के मतलब अल्फाबेट में जो भी दिया गया था गिवन अल्फाबेट में उसके बाद कॉसर नमर सोला है कंसिस्यूसर में ऐसे कितने अक्षर होंगे जिनके तुरंत बाद वाविल है जिनके तुरंत बाद वाविल है तो देखें यू भी वोबल हो जाएगा और पिर से आई मिलेगा एक और यहां पर आई के बाद एक ओ लिखा गया है ठीक है जिनके तुरंत बाद या तुरंत पहले भी तो अगर तुरंत पहले अगर हम लोग देखेंगे तो ओ के पहले क्या है ओ के पहले क्या है एक यह बनेगा और भी पैर बनेगा तो और भी पेर बनेगा यहां बनना चाहिए ठीक है आई ओर टी और यू और टी एक पेर बनेगा यू और यू और तुरंट पहले भी और तुरंट बाद में भी अक्षर के ठीक है तो इस कोशन का सही अंसर हो जाएगा option number C हो जाएगा तो दोस्तों कितना जाना असान है चले अगले कोशन को देखते हैं कुशन नमर 17 में पूछा गया है कि ऐसे कितने क्यू कितने क्यू इस इंकला में उपस्ती थे जिनके तुरंट पहले आर और तुरंट बाद एस नहीं होना चाहिए ठीक है तो आर क्यू हो सकता है बड़ उसके बाद एस नहीं होगा तो इस तरह के अक्षर को लिखिए जो given alphabet का जो sequence है उसमें देखे कि ऐसा कितना हो रहा है तो एक जगा मुझे दिख रहा है और क्यू आर लिखा गया ठीक है तो दिखिएगा और एक ही जगा ऐसा हो रहा है ठीक है तो only one हो जाएगा और one कहां दिया हुआ है कौनसे option में option number d में दिया ठीक है तो question number 17 भी दोस्त है मतलब engine है जिनके तुरंत आगे और पीछे वावल है ठीक है consonant मतलब एई आई ओ यू को छोड़ कर एई आई ओ यू पाच वावल होते हैं बाकि 22 क्या होते हैं अब यहां पर देखिए कि education में ऐसे कितने हैं तो मैं यहां लिख देता हूँ छोटा से question है education अब यहां पर आपको देखना है कि यहां पर देखना आपको कैसे कितने consonant है एक बी जिसके पहले यू और यू मिल गया एक मिल गया आपको यहां पर सी के पहले भी और यू मिल जाएगा उसके बाद यहां पर टी मिल गया टी के पहले भी क्या मिल गया इसको सरकल कर देता हूँ ऐसे करके सरकल कर दिया ऐसे करके सरकल कर दिया ऐसे करके सरकल कर दिय तो आपका एंसर क्या हो जाएगा आपका एंसर क्या हो जाएगा अब यहां लिखेंगा नमबर भी है आपको तीनों चीज देखने को मिलेंगे और इनका एक पर अधारिज पास को सना आपको दिया गया ठीक है पहला को सन देखिए पहला को सन में पुछा गया कि हम इन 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 अलेमेंट और यहां पर क्या करना होगा लफ से दस्वा काउंट करना होगा उसके बीच में देखेंगे तो कितने अलेमेंट होगें वह काउंट करके आपको निकालना होगा तो दस हो जाएंगे और आपका सही अंसर हो जाएगा ठीक है तो कोशन दोस्तों असान है कि वहाला को काउंट करना असानी से आप निकाल लीजएगा इसके लिए कोई at the rate इसे एक्जाम में पहले नहीं बनाईएगा क्योंकि यहाँ पे हो सकता है कि टाइम आपको ज़्यादा लगे क्योंकि पांस कोशन में पांस बार आपको सूचना होगा ठीक है मैं आपको बताऊंगा भी मैंने सुरुवात कर दिया है तो पहले हम इसको बना लेते हैं बट मैं सिक्वेंस में आपको पेपर को अटेब्ड करना है यहाँ पर सी एक्स है एंड लिखा हुआ है ठीक है अब आपको देखना यहाँ पर कि आगी क्या आएगा क्या है दिखे तो ए जजanas are two पिन नंविखा वाइफ फर च एंड लिखा गया उसके बाद कर मार के क्या वार्यआ व्यख्ण नमबर को दीजिए गा तो यहाँ पर क्या हो जागा टी डॉलर यह आपका सही अंसर हो जाएगा ठीक है तो कहां लिखा हुआ है तो option number E में हो जाएगा ना option number E आपका सही answer हो जाएगा ठीक है अगले question को देखेंगा अगले question में आपसे पुछा गया है कि which of the following element is to the अब यहाँ देखे एक चीज मुझे बताना होगा यहां पर जहां भी right हो या फिर left left हो तो वहां क्या कि जीए मैइनस कीज़े गए तो यह जो the following element 7th to the left of ninth element from the right. मतलब जो कोसन में लिखा गCR चलिए मैं दिखले चैनले से का लिखा गया है जाल है सेंथ है डा चैनला लिखत इस सेंफ उन सेंथ था है 9th Zhaun सुल्ला π्रॉम यहां सुल लांप सेंमन step है अब राइट कॉन्स जाइगा यहां से राइट साइट की जगा तो आपका एंसर आजाएगा तो यह भी कोशन दोस्तों असा था ठीक है तो हल्का सा आपको बना सकते क्योंकि इस को समझना होगा फिर बनाना होगा क्या लिखा गया है सब्सक्राइब करना है उसको क्या करना है मतलब जो राइट में है वो लेफ्ट में चले जाएगा सब्सक्राइब क्या करना दिखेगा अरिजमेंट सब्सक्राइब करना है उसके बाद आपको काउंट करना है सब्सक्राइब करना है उसको ध्यान में रखेगा इस को बनाने का दो तरीका या तो सिरीज लिखने के इतना टाइब नहीं है या फिर जो आपने रिवर्स किया उसको दिमाज में रखें बहुत है तो वहां से काउंट कर सकते उल्टा तो यह एक नंबर के लिए आपको काफी जाला महनत करना वहाँ चलिए अगले को देखते हैं अगले को सब्सक्राइब नंबर के बार में बोला गया है और यह यह होना चाहिए या फिर आपका नंबर सिंबोल होना चाहिए ठीक है नंबर सिंबोल होना चाहिए तो यही चीज आपके पूछा गया है कि each of which either preceded by वावल और followed by symbol और बोद मतलब दोनों चलेगा यह तीनों आपका अलग-अलग होना चाहिए इन तीनों को count कीजिए जैसे एक example मैं बता जता हूँ आपको तो यहाँ पर क्या हो जाएगा अगर आप देखेंगे question number 5 में तो ए 9 and the rate लिखा हुआ है ठीक है यह सिंबल से followed हो गया उसके बाद आगर आप देखेंगे 8 लिखा गया यह भी सिंबल से followed हो गया number तो उसके बाद आप देखेंगे 7 and लिखा गया है, 7 and लिखा गया है, ठीक है, उसके बाद आप देखेंगे, 6 dollar लिखा गया है, 6 और dollar लिखा गया है, उसके बाद आप देखेंगे, 4 और exclamatory का साही लिखा गया है, तो ये कितने हो जाएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 5 option में दिया हो गया हो था, 5 भी आपका क्या हो मतलब option number E, इस question का सही answer हो जाएगा, तो जितने भी important question थे conditional number later में, वो सभी हमने देख लिया, इसके बाहर आपके exam में बिल्कुल नहीं पूछे जाएगे, तो इन सभी question को आप लोग अच्छे से करके जाएगा, और यहां से exam में जरूर question पूछे जाएगे, ठीक है, आपने